नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम the direct hit. कार्यक्रम के पहले एक आपसे गुजारिश, बेल आइकॉन पे हिट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अच्छी खबरें और विश्लेषण लाने का हमारा प्रयास है, हमें साथ देकर हमारा उत्साह बढ़ाइए, बस यही कह सकता हूँ। आज direct hit हम थोड़ा न्यायपालिका की तरफ चलेंगे, क्योंकि आज एक केस के सुनवाई में संजय किशन कौल, जस्टिस संजय किशन कौल जी ने, क्योंकि उनकी अध्यक्षता का जो तीन जजों का पीठ है, उसने आज ऐसी बात कही कि लगता है आने वाले समय में ED इससे हिट होने जा रहा है। एक याचिका है, बहुत सारी याचिकाएं थी, उसको क्लब करके क्या enforcementdirectorate जब PMLA, prevention of money laundering act, इसकी धारा 50 जो है उसको लेकर यह सुनवाई चल रही थी, क्योंकि मामला ED का था, तीन बेंच के कोर्ट के पास था, जजेस का बेंच है, तीन बड़ा बेंच है, तो हमारे solicitor general, additional solicitor general Tushar Mehta, S V Raju दोनों आज जिरह कर रहे थे। तुषार मेहता जी का कहना था कि इस मामले में 27 जुलाई 2022 को तीन जजेस के पीठ ने ही निर्णय दिया है, इसलिए अब इसको छेड़ना नहीं चाहिए। 1917 में जूम डेवलपर्स के विजय चौधरी को मनी लॉन्ड्रिंग के केस में और बैंक फ्रॉड के केस में ED ने अरेस्ट किया था। ये उन्हीं का मामला था, Vijay Chaudhary versus Union of India. और इसमें जो prevention of money laundering act है, इसके तहत गिरफ्तारी, तलाशी, जब्ती, कुर्की, इसके ऊपर जो ऑब्जेक्शन था विजय चौधरी का, उसको साइड को हटाते हुए माननीय जज साहब, जो तीन जजों का पीठ था, उन्होंने ये तय किया था कि ये ED के पास जो शक्तियां हैं वो बरकरार रहनी चाहिए, उसकी ज़रूरत है। अब जब फिर से पीएमएलए की धारा 50 पे चर्चा होने लगी। तो तुषार मेहता जी ने कहा कि जब इस पे ऑलरेडी एक निर्णय हो चुका है, तीन जजों के बेंच ने ही निर्णय लिया है, तो ये बेसिकली कानूनी प्रक्रिया का दुरुपयोग है और न्यायपालिका को सतर्क और चिंतित रहने का आग्रह भी किया उन्होंने और ये केस खारिज करने के लिए कहा। उन्होंने उदाहरण भी दिए। उन्होंने कहा कि अभी हाल ही में पांच जजों के बेंच ने समलिंग शादी के ऊपर जो कायदा मतलब निर्णय दिया है, अब कोई नाराज़ होकर फिर कहेगा कि नहीं इसको फिर से निर्णय, आप मेरे को निर्णय पसंद नहीं है, आप फिर से इसको देखभाल कीजिए, तो फिर से क्या कोर्ट कहेगी। बहुत सारी दलीलें देते हुए इस केस को रिजेक्ट करने के लिए लगातार एसजी और एएसजी लगे हुए थे। लेकिन संजय किशन कौल जी ने फटकारते हुए उन्हें कहा कि ये कोर्ट को मत बताइए कि कोर्ट क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता है, ये न्यायपालिका भी छोड़िए। और ये जो आपकी भाषा है ना कि सतर्क रहिए और चिंतित रहिए, ये न्यायपालिका की भाषा नहीं, ये हमें समझाने की ज़रूरत नहीं। उन्होंने कहा कि ये कहाँ का कानून है कि किसी एक बेंच के निर्णय को फिर से नए चीज़ों के साक्ष्य में नहीं देखा जा सकता या उसको फिर से गौर नहीं किया जा सकता। हम केस सुनेंगे, क्योंकि इसके पहले खासकर छत्तीसगढ़ में जो ईडी का प्रकोप हो रहा है उसको लेकर इसी बेंच ने ये बात तक कह दी थी कि आप जो कर रहे हैं ये बहुत गलत कर रहे हैं, गलत डर का माहौल पैदा कर रहे हैं पूरे राज्य में और अंधाधुंध चल रहे हैं। जब ईडी के पास शक्तियां आती है तो ईडी बहुत बुरी तरह से उसका उपयोग करता है। और 2014 से लगातार हम देख रहे हैं क्या हो रहा है। ईडी का प्रोसिक्यूशन रेट यदि है तो वो 0.4% है, मतलब हज़ार केसेस में ईडी सिर्फ चार केसेस में किसी को दोषी करवा पाई है। छः छः हज़ार जगह पे एक्शन होती है, पाँच पाँच हज़ार जगह पे अरेस्टी होती है, फिर एक हज़ार केसेस में चार्जशीट फाइल होती है और फिर चार लोगों को सज़ा होती है।
जो पॉइंट फोर परसेंट ED का जो रेट है वो इसीलिए है कि अंधाधुंध काम होता है, कईयों को लपेटा जाता है, आपकी संपत्ति जब्त होती है, आपके बैंक अकाउंट जब्त होते हैं, संपत्तियां कुर्क होती है, आपको अरेस्ट किया जाता है। और धारा 50 के तहत लिया हुआ बयान ये कोर्ट में भी साक्ष्य माना जाता है। इन तमाम चीज़ों के कारण यदि आप किसी को गन पॉइंट पे आप उसका बयान लेते हैं और यदि वो कोर्ट में एक्सेप्ट हो जाता है तो ये कहीं ना कहीं न्यायपालिका के ये जो नेचुरल जस्टिस जो है उसमें कहीं ना कहीं बाधा आती दिखाई देती है। कौल साहब ने ये कहा कि आप हमको मत बताइए कि हम क्या कर सकते हैं, हम इस पे बिल्कुल सुनवाई करेंगे। अगला तारीख 25 नवंबर का दिया है। 25 नवंबर में यदि वो बहुत सारी चीज़ें खुलती हैं और खुल पे सामने आती हैं और ये जो पीएमएलए के तहत असीम अधिकार मिले हैं ED को, यदि इस पे अंकुश लगता है आगे पीछे, तो आने वाले समय में जो ED का राजकीय दुरुपयोग इस देश में हो रहा है, हो सकता है उस पे अंकुश लगे, हो सकता है केस और आगे बढ़े, सरकार इसको फिर संवैधानिक बेंच की तरफ ले जाने की बात करे, क्योंकि एक कानून पास हुआ था, उस कानून में ये असीमित अधिकार दिए गए थे, इस अधिकारी पे, अधिकारों पे क्या अंकुश लग सकता है। जब भी कोई कानून पास होता है तो पार्लियामेंट इसको एक अच्छे मनीषा से पास करता है, लेकिन किसी को कभी सोच में नहीं आता कि आने वाले समय में इसका दुरुपयोग होगा। और जिस हिसाब से इस देश में लगातार दुरुपयोग हो रहा है और ED से हाका लगवाकर नेताओं को कॉर्नर किया जा रहा है, उन्हें भाजपा में लाकर उनका शुद्धिकरण किया जा रहा है ताकि ED के प्रकोप से बचे। कई राज्यों में सरकारें गिरी हैं, कई राज्यों में पार्टियां टूटी हैं, ये सब ED के डर से। महाराष्ट्र में तो अजित पवार जो शरद पवार के भांजे हैं, उन्हें पार्टी तोड़नी पड़ी क्योंकि 1400 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी उनकी और उनके रिलेटिव्स की अटैच्ड है। उनकी पत्नी से लेके वो स्वयं और बच्चे सभी ED के रडार पे थे। उन्हें मजबूरी में बीजेपी का चोगा पहनना पड़ा और अब वो उप मुख्यमंत्री है महाराष्ट्र में। एक उदाहरण, ऐसे कई उदाहरण आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जब न्यायपालिका किसी चीज़ का आकलन करती है तो समाज में विभिन्न जो चीज़ें घटित होती हैं उसको भी एक चश्मे से ज़रूर देखती है। क्या ये कानून, ये असीमित शक्तियाँ ED को दी, ये बरकरार रहेगी? कौल साहब ने जिस हिसाब से आज टिप्पणियाँ की, इससे तो लगता है कौल साहब स्वयं जानते हैं कि इस देश में क्या हो रहा है।
और उन्होंने ये भी परिभाषित किया कि एक यदि कोई निर्णय एक बेंच लेता है तो उस निर्णय पे पुनर्विचार नहीं हो सकता, ऐसा तो नहीं होता। ऐसी भी कई नज़ीरें हैं कि इस देश में पुराने जो निर्णय लिए गए उसको बाद में बदल भी दिए गए। समाज में निरंतर परिवर्तन होता है और उस हिसाब से कानून को परिभाषित भी किया जाता है। कभी किसी ने नहीं सोचा था कि ED का सरकार बनाने और सरकार तोड़ने के लिए भी उपयोग हो सकता है, लेकिन 2014 से ये लगातार होते आ रहा है। तो अब ED की शक्तियों पे क्या अंकुश लगेगा, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन जो टिप्पणियां सर्वोच्च न्यायालय में हुई है उससे ज़रूर ED कुछ हद तक हिट होता होती दिखाई दे रही है। इसलिए हमने कहा कि ED हिट हुई है, लेकिन कितनी हिट होगी और न्यायपालिका का निर्णय क्या होगा, क्योंकि अल्टीमेटली ऑपरेटिव जजमेंट काम आता है। कई बार टिप्पणियां बड़ी सख्त होती है और ऑपरेटिव जजमेंट में बहुत सारी जगह छोड़ी जाती है। हम इस बेंच को, इस केस को लगातार देख रहे हैं, आगे कैसी बहस होती है, क्या-क्या चीज़ें रखी जाती है सामने और अंत में निर्णय क्या होता है, ये आपके सामने समय-समय पे लाएंगे। लेकिन आज संजय कौल साहब की जो टिप्पणी थी उससे ज़रूर इतना लगा कि ED कहीं ना कहीं हिट होती दिखाई देती है। आज इतना ही, कल फिर आऊँगा किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, लेकिन देखते रहिएगा News Launcher.